नमस्कार, आज हम बात करेंगे संधि के अंतर्गत स्वर संधि के दूसरे भेद के बारे में, गुण संधि। तो आइए जानते हैं कि गुण संधि क्या है। तो गुण संधि ये कहती है कि यदि अ और आ के बाद क्रमशः इ या ई, उ या उ और री स्वर आए तो दोनों के मिलने से क्रमशः ए, ओ और अर हो जाता है, तो वो गुण संधि कहलाती है। तो सामान्य सा नियम है कि ए, ओ, अर जो है गुण संधि कहलाएंगे। तो आइए जानते हैं कि किस तरीके से ये परिवर्तन हो रहे हैं। तो गुण संधि के अंतर्गत देखें, पहला हमने कहा था कि अ प्लस ई बराबर ए हो जाता है। तो हमारे पास में जो पहला शब्द होगा उसका अंतिम वर्ण का उच्चारण, जैसे नर है तो र का जो उच्चारण आ रहा है अ प्लस ई, तो अ और ई मिलकर ए बन रहे हैं, तो नर धन इंद्र बराबर नरेंद्र। इसी तरीके से अ धन ई बराबर भी ए होगा। तो एक एग्जाम्पल की तरह समझें, नर धन ईस, तो र, र का जो अंतिम वर्ण उच्चारण आ रहा है वो अ है, और जो दूसरा शब्द है ईस, तो उसका पहला वर्ण है ई, तो अ प्लस ई बराबर ए हो रहा है, तो नर धन ईस बराबर नरेश। इसी तरीके से बात करें आ प्लस ई बराबर भी ए होंगे। तो जैसे हम एक एग्जाम्पल देख लें, रमाधन इंद्र, तो आ प्लस ई आ रहा है तो वो रमेंद्र हो गया। इसी तरीके से महाधन इंद्र, तो बराबर हा का जो उच्चारण आ रहा है अंतिम वो आ है और प्लस ई, आ प्लस ई ए बन रहे हैं, तो महाधन इंद्र बराबर महेंद्र, ये हमारे पास में है। इसी तरीके से हम देखें आ प्लस ई बराबर भी ए हो जाता है, तो ये क्या चीज़ होगा, तो आगे इसमें एक एग्जाम्पल की तरह इसको समझें, रमा धन ईस, तो रमा का जो माँ है आ उच्चारण इसका अंत में आ रहा है और प्लस ई, तो आ प्लस ई बराबर ए हो रहा है, तो रमा धन ईस बराबर रमेश। गुण संधि के अंतर्गत ही दूसरी चीज़ों को हम देखें कि अ प्लस उ बराबर क्या होता है, तो आ प्लस अ प्लस उ बराबर ओ हो जाता है। और एक एग्जाम्पल अगर इसमें देखें तो परम धन उपकार, तो परम में जो म अंतिम वर्ण है उसका उच्चारण जो आ रहा है म, अ आ रहा है प्लस उ, तो अ प्लस उ मिलकर ओ हो जा रहा है, तो परम धन उपकार बराबर परोपकार। इसी तरीके से अ धन उ बराबर भी ओ होगा, और वो क्या आपके पास में एग्जाम्पल होगा, जैसे जल धन ऊर्मी, तो जल लौ का अंतिम जो जल का जो अंतिम वर्ण है लौ, लौ का जो उच्चारण आ रहा है अ पे समाप्त हो रहा है, प्लस उ, अ प्लस उ मिलकर ओ हो जा रहा है, तो जल धन उर्मी बराबर जलोर्मी। इसी तरीके से आ धन उ बराबर भी ओ हो जाएगा, तो एग्जाम्पल हो गया महाधन उत्सव, तो हा का जो अंतिम वर्ण आ रहा है हा, उसका उच्चारण आ पे समाप्त हो रहा है और प्लस उत्सव, उत्सव उ से शुरू हो रहा है तो आ धन उ बराबर ओ, तो इसलिए महाधन उत्सव बराबर ये मिलके हो जाएगा महोत्सव। इसी तरीके से आ धन उ बराबर ओ हो जा रहा है तो अंतिम वर्ण जो आएगा पहले शब्द का तो महा है, तो महा में आ का उच्चारण हो रहा है लास्ट में और प्लस ऊर्मी, तो हमारे पास में आ और उ मिलकर ओ हो जा रहे हैं तो महाधन ऊर्मी बराबर महोर्मी। इसी तरीके से अगली बात हम करें गुणसंधि के अंतर्गत कि अ प्लस री बराबर अर हो जाता है, तो किस तरीके से ये होगा, देव धन ऋषि, तो देव का जो व का उच्चारण समाप्त हो रहा है अ पे और प्लस री, तो अ और री मिलकर अर हो जा रहे हैं, तो देव प्लस ऋषि बराबर देवर्षि। इसी तरीके से आ धन री बराबर भी अर होगा, तो किस तरीके से ये परिवर्तित होगा, महाधन ऋषि तो बराबर महर्षि। तो इस तरीके से हमारे पास में ये गुण संधि के बारे में है। तो आपको ये जानकारियाँ कैसी लगी, कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया को जरूर अंकित कीजिएगा। नमस्कार।